नमस्कार, खेत खजाना में आपका स्वागत है। आज गुरुवार का दिन है और जून की तारीख है पहली एक। आज सरसों बाजार में क्या अपडेट है, कैसा बाजार रहा, क्या गिरावट रही, क्या उतार चढ़ाव हुआ, कुछ बाजार सुधरा भी है, कुछ बाजार गिरा भी है और विस्तार से चर्चा करें इससे पहले आपसे वही विनम्र निवेदन कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंचे। इन दिनों खाद्य तेलों में इंटरनेशनल मार्केट से लेकर के लोकल बाजार तक बहुत बड़ी उठापटक चल रही है और उठापटक क्या चल रही है, बड़ी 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 गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावटें क्यों आती हैं और इनका उनका जो पूरा विश्लेषण है, इंटरनेशनल मार्केट से हमारा घरेलू बाजार कैसे प्रभावित होता है, पाम तेल का सरसों तेल से क्या लेना देना है और इन सब बातों का विश्लेषण हमारे जो डेली बुलेटिन अखबार आता है उसमें बड़े विस्तार से छप रहा है। आप उसकी सदस्यता लेकर लाभ उठा सकते हैं। सरसों बाजार में आज मिला जुला रुख रहा, जहां भरतपुर का बाजार तीस बत्तीस रुपए तेज हुआ और सलोनी प्लांट ने भी आज पचास रुपए का बाजार तेज किया है, लेकिन जो जयपुर का बाजार है उसमें कल से पच्चीस रुपए की गिरावट दर्ज हुई है। दिल्ली और चरखी दादरी लाइन के साथ साथ टोंक निवाई लाइन पर भी पचास रुपए की गिरावट हुई है। तो कुछ मिला जुला सा रुख आज बाजार के अंदर रहा है। आज थोड़ी सी आवक टूटी है, सवा छः लाख बोरी की हो गई है, कल सात लाख बोरी के आसपास थी। पिछले दो तीन दिन से सात लाख बोरी के आसपास आवक चल रही थी। आज क्योंकि कल भाव काफ़ी टूट गया था इसलिए आज आवक थोड़ी कमज़ोर हो गई है। अब जैसा कि पिछले पंद्रह बीस दिन से नहीं, लगभग महीने से हम देख रहे हैं कि जो सरसों का बाज़ार है वो बावन सौ की रेंज में ही खड़ा है। आज भाव इक्यावन सौ रुपये है। ये एक दो दिन के अंदर फिर ये इक्यावन सौ रुपये से बढ़ के बावन सौ रुपये या बावन सौ पचास रुपये तक पहुँचेगा, फिर ब्रेक लग जाएगी, फिर वापस नीचे आ जाएगा। ये खेल इसी तरह से चलना है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जो पाम तेल का उत्पादन अब इस समय बढ़ रहा है, मलेशिया में भी, इंडोनेशिया में भी। एक से पच्चीस मई तक का जो आंकड़ा हमने आपको पिछले दिनों दिया था उसमें चालीस बयालीस परसेंटेज की प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज हुई थी उत्पादन में, मलेशिया में भी और इंडोनेशिया में भी। अब जो अल नीनो आ रहा है, अल नीनो का जो पहला फेज़ है उसके अंदर ये पाम तेल का जो उत्पादन है वो बढ़ता है, क्योंकि पाम तेल का जो ताड़ का जिस ताड़, जिस ताड़ के फल से पाम का तेल क्रश करके बनाया जाता है, वो वो पेड़, वो पौधा या, या वो फल जल्दी पक जाता है और जल्दी पक जाने से उसको उतार करके उसको क्रश करना ही पड़ता है ताकि उसका पाम तेल बनाया जा सके। इसलिए अब गर्मी का मौसम है आ, आपके मलेशिया में भी और इंडोनेशिया में भी, इसलिए वहाँ पाम तेल का उत्पादन बढ़ने की संभावना है। जो नेक्स्ट फेज़ आएगा, जब ये अल नीनो यहाँ भारत में पूरा असर दिखाएगा और बरसात को रोकेगा, गर्मी बढ़ेगी, उस समय वहाँ थोड़ा सा मौसम बदलेगा और जो, जो उत्पादन है वो गिरावट की तरफ बढ़ेगा।
आप जानते हैं कि काला सागर से, काला सागर बंदरगाह से जो व्यापार जो समझौता है वो फिर से 18 मई से शुरू हो चुका है और दरवाजे खुले हैं, यानी व्यापार खुलकर हो रहा है, इसलिए भी बाज़ार में गिरावट बढ़ रही है। और तीसरा जो प्रमुख जो कारण है वो ये है कि हमारा जो सरसों है, लोकल जो सरसों है, उसका उत्पादन जो है वो संभाले नहीं संभल रहा है और जो पाम तेल और इसका इतना ज़्यादा आयात हमने कर लिया है घरेलू बाज़ार में कि उनके जो भाव हैं वो सरसों तेल के मुकाबले में लगभग लगभग अब इस समय की बात करें तो 15 से 20 रुपए किलो का अंतर इस समय देखने को मिल रहा है। इसलिए लगता नहीं है कि ये जो पाम और जो जो तेल हमारे यहाँ घर में मौजूद हैं, बड़ा स्टॉक मौजूद है, मैंने बताया आपको डबल के करीब है, तो वो इस सरसों के तेल को भाव को बढ़ने नहीं दे रहे हैं। तो सरसों तेल की मांग जब तक नहीं निकलेगी तब तक सरसों का बढ़ना मुश्किल है। नरमा कपास का बाज़ार एक बार बढ़ना शुरू हुआ था, तिहत्तर सौ रुपये तक भाव पहुंचे थे, लेकिन आज फिर थोड़ा सा बाज़ार कूल है, ठंडा है, डाउन है। तो ये उठापटक ऐसे ही चलती रहेगी, लेकिन जो कॉटन का बाज़ार है उसके अंदर थोड़ा सा सुधार होने की संभावना बन सकती है। आइए कुछ मंडियों के भाव देख लेते हैं। आज भरतपुर का भाव खुला है, कल से, कल आपको याद होगा चार हज़ार सात सौ उनसठ रुपये भाव था, आज भाव खुला है अड़तालीस सौ एक रुपये। तो आज करीब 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 चालीस बयालीस रुपये का भाव जो है वो तेज हुआ है, ठीक हुआ है, तेज नहीं कहना चाहिए, सुधरा है। जयपुर इक्यावन सौ रुपये, दिल्ली चार हज़ार आठ सौ पचास रुपये, सलोनी पचपन सौ रुपये, कल चौपन सौ पचास रुपये का भाव रह गया था सलोनी का। दादरी अड़तालीस सौ रुपये, खेरली मंडी अड़तालीस सौ साठ रुपये, नडबई चार हज़ार आठ सौ एक रुपये, मेड़ता चार हज़ार छः सौ रुपये, बीकानेर इक्यावन सौ रुपये, सुमेरपुर मंडी अड़तालीस सौ चालीस रुपये, ग्वालियर छियालीस सौ पचास, मुरैना सैंतालीस सौ, अलीगढ़ छियालीस सौ, बरवाला सैंतालीस सौ पचास, हिसार अड़तालीस सौ, हिंडौन मंडी चार हज़ार आठ सौ इक्यावन, खैरथल चार हज़ार आठ सौ, अलवर चार हज़ार आठ सौ पचास, रेवाड़ी मंडी अड़तालीस सौ रुपये, ऐलनाबाद पैंतालीस सौ पचास, अबोहर मंडी चार हज़ार छः सौ पंद्रह, नोहर में चार हज़ार छः सौ, आदमपुर में चार हज़ार छः सौ चौंसठ, सिरसा में चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी रुपये। ये थे सरसों के भाव। नरमा आज ऐलनाबाद में बिका है इकहत्तर सौ साठ रुपये, आदमपुर में बहत्तर सौ चौरानवे रुपये और सिरसा में बहत्तर सौ अठहत्तर रुपये। आज इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।